नमस्कार दोस्तों मैं अमिद्दुबे आज की सेल्थ वार्नेस प्रोग्राम में आप सारे लोगों का हार्दी का हमिनंदन और स्वागत करता हूं दोस्तों पिछले एक से डेड़ घंटा से आपने हमारा प्रोग्राम देखा आपने विजनेस अपर्चुनिटी देखी तो जनरली ये सब चीज देखने के बाद हमारे और आपके दिमाग में बहुत सारे प्रस्ण चलने सुरू हो जाते हैं और साइध हम ये डिसिजन नहीं बना पाते कि ये काम मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए दोस्तों मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगा कि आप इस काम में हमारा साथ दीजिए क्योंकि दो तरीके के काम करके लोग पैसा कमाते हैं या तो अच्छा काम करते हैं या तो गलत काम करते हैं मैं आप से क्यों ये डिसकस करूँगा कि आखिर हमारा जो काम है वो काम किस तरह का है क्योंकि अगर काम अच्छा लगा तो अच्छे काम में आप सब का साथ जरूर मिलेगा और दोस्तों अगर काम गलत लगा आप बोल के जाना इस काम को आज आपके साथ मैं भी खतम करूँगा मैं भी नहीं करूँगा दोस्तों पैसा कमाने का दो ही रास्ता है या तो अच्छा या तो बुरा आप देखे मार्केट में लोग पैसा कैसे कमाते हैं आज दुनिया की सबसे बड़ी समस्या अंच अहीं बिमारियां और बेवज़ा मौत लगातार लोगों की किड्नियां फेल हो रही है लगातार लोगों का लिवर डैमेज हो रहा है कोई कैंसर से मर रहा है किसी को डैविटीज हो जारी है अब हमारी और आपके घर में जब कोई बिमार होता है तो हम क्या करते हैं डॉक्टर के पास जाते हैं होस्पिटल लेके जाते हैं लेकिन सोचिए कैसा लगता होगा जब ये न्यूज सुनने में आता है कि अपॉलो और फॉर्टी जैसे होस्पिटल में किट्नी का रेक्टेट पकड़ा गया आज होस्पिटलों में ऐसा महौल बना हुआ है दोस्तों जहां पे लोग इलाज के नाम पे लोगों से पैसा लुटते हैं मुर्दो तक से पैसा लिया जा रहा है साइध इसका सॉलूसन था खाना पिना सही कर देना लेकिन आप देखिए कोई भी खाने पिने बिना फटलाइजर की उगाया नहीं जाता लोग मसालों में मिर्च में लोग इट पिस्कक टाल दे रहे हैं धन्या पोड़ल में गोडे का दे की लीद मिला दी जा रही है हल्दी में लोग रंग मिला देती है मतलब लोगों को इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि खाने वाला मरेगा या जीएगा बस इस बात से मतलब कि पैसा आना चाहिए अरे उसकी बात छोड़िये लोग तो गाय और भैस को भी injection डाल के दूद निकालते हैं आप सोचे उस बच्चे के उपर क्या बित्ता होगा जो धर्ती पे आया है उसको पता भी नहीं दुनिया में क्या हो रहा है उसको जहर पिला जाता है ऐसे काम करके लोग पैसा कमाते है और दोस्तों मैं बताना चाहूँ कि एक तरफ वो लोग और एक तरफ हमारी ये लोग हम लोग घर-घर जाते हैं लोग को हेल्थ कवानेस प्रगाम देते हैं उनको ये जनकारी दिया जाता है उन्हें क्या खाना चाहिए कब खाना चाहिए कैसे खाना चाहिए हम लोग के पास जाते हैं उनको समझाते हैं कि आप कुछ मत किजिए घर की मासालेदानी भी प्योर कर देते हैं पचासो बीमारियां से आप लड़ जाते हैं पचासों बीमारियां दूर हो जाती हैं दोस्तों हम पानी नहीं बेशते लेकिन हम एड़वाइस करते हैं कि सुबह उठने के बाद अगर आपने दो गलास भी पानी पी लिया आपका पेट सही रहेगा जिन्दी कभी कैस की समस्या नहीं आएगी आप खुद सुचिए कि हमारे और आपके एफोर्ट से किसी ke घुटने का δर्श सही हो जाता है किसी के डाइबेटिस सही हो जाती है किसी के हर्ट की ब्लॉकेस खुल जाती है और किसी की लाइफ अगर 5 से 10 साल बढ़ जाती है तो एक सवाल आपसे है हम अच्छा काम कर रहे हैं गलत काम कर रहे हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं गलत काम कर रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं दोस्तों बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो अच्छा काम कर रहे हैं तो काम में साथ देना चाहिए डिसिजन बनाना चाहिए ये बात आप सब के समझ में तोन नेचाब भीर फिर दीए उसे पहले हमारे इस प्रोडक को हजारों लोगो ने यूज़ किया है और आज उनके पास रिजल्ट है ऐसे तीमारे प्रोडेक्ट इस्तमाल करने के बाद 3-3 महिने के अंदर रिजल्ट आई है आज हजारों लोग ऐसे हैं जिनको हार्ड अटेक की समस्या थी डॉक्टर साहब पांच लाख रुपए ले रहे थे आज उनको हिजाज मिला है ऐसे लोग जिनको 17-17 साल हो गए थे आप गूगल में जाएए यूटूब में पास कर लेते हैं च does the product में काम नहीं किया क्या जाएगा और जिस इंसान तो 5,000 बॉपए और खर्च होंगे कशिंसके 5 य्जाज रुपए लगने वाले थे भाई-पास अरजरि होने वाली थी उसकी 5 जाज रूपए इक्स्त्रा और कर चोंग थै लेकिन एक परसेंट विश्वास किया और रिजल्ट आ गया तो उस्तों अगर एक परसेंट विश्वास के साथ रिजल्ट आ गया तो सोचिए जिसके धाई लाख रुपे लगने वाले थे हमने उसके दो लाख पैसालिस हजार रुपे बचवा दिये जिसके पांच लाख रु जोरदार तालिया होने चाहिए अब आप लोग यह जरूर सोच रहे होंगे कि अगर इतने अच्छे प्रोड़क्ट है तो इस कंपनी ने हमें को बोला प्रोड़क्ट बेचने के लिए दोस्तो जिस कंपनी ने खुद की manufacturing unit लगाई जिसकी अपनी factory हो गड़ोर रुपे invest किये आपको क्या लगता है उस संस्ता के पास इतने पैसे नहीं है कि सलमान का अंसारुख खान को पैसा दे के अड़टाइजमेंट करवा ले करवा सकती थी लेकिन नहीं करवाया क्योंकि जर पी के उपर से जंप मार देने से किसी को कुछ नहीं होता तो कोका कोला पी के भाइद उपर के छज्जे से जंप मार के दिखा जूट बोलते हैं वो लोग जो ऐसे एड़टाइजमेंट करते हैं तो तो मार्केट में पैसा फेको कोई भी अपने आपको काला और कोई भी प्लेटफोर्म है जहां पर आज भी सच बिखता है वो है अपनों का प्लेटफोर्म सर मैं आप से पूछना चाहता हूं आपके घर में किसी को डियवेटीज हुआ आपने हमारा प्रोड़क्ट दिया और रिजल्ट नहीं आया क्या आप जिंदगी में कभी पर्मोट करोगे क्या एक लाक रुपए दूगा करोगे दो लाग दूगा करोगे नहीं कर सकता क्योंकि अपनों की बात है लेकिन दोस्तों मैं कोई पैसा नहीं देता और आपने घर में प्रोड़क्ट यूज कराया और आपके घर में रिजल्ट आया सर प्रमोट करोगे नहीं करोगे करोग कम बेचेंगे लेकिन इमंदारी के साथ काम करेंगे दोस्तों इसलिए यह सत्तर कड़ोर की बिजनस अपरश्रिटी कंपनी ने दुसरे को ना देके हमें और आपको देने की कोशिस की है फिर भी कई लोगों को ऐसा लगता होगा कई लोग ऐसा सोच रहे होंगे सरकाम तो अच्छा है कर तो लूँ लेकिन नहीं चल पाया तो अरे काम अगर नहीं चल पाया तो अपनी घर की हैष्ठ तो सही करोगे कौन ऐसा घर है जिस घर में हैष्ठ के नाम पर हर साल 14 न 14 जार उपको vigग ओओ कौन ऐसा घर है जहाँ पर पैसे खर्च ना होते है हर घर में होता है ये समझ लो कि ये हेल्थ के लिए आईडवेटिक प्रोड़क्ट के लिए हमने प्रोड़क्ट लिया और हमारे 14-15 जार रुपए खर्च हो गए दोस्तो यही सवाल आज से कुछ साल पहले अभी आपने पीछे बैनर में देखा था सुचा था 99% बिजनेस नहीं चला तो क्या हो जाएगा परिवार की हेल्थ सही करेंगे लेकिन एक परसेंट विश्वास किया था कि अगर काम हो गया तो और दोस्तों एक परसेंट विश्वास का नतीजा है कि आज वही से कुमार सर आर्मी के जॉप करते हुए इस बिजनेस की सुरुवात किये थे और आज के डेट में लगवा बारा कडोर से ज़्यादा की अर्णिंग कर चुके हैं एक परसेंट का विश्वास विश्वास महिपाल सर ने किया था कि 99 परसेंट नहीं चला तो कोई बात नहीं 14 पंद्राजार की बात है हेल्थ सही होगा कम से कम लेकिन एक परसेंट अगर चल गया तो आज एक परसेंट विश्वास का नतीजा है मेरे दोस्त कि आज क्रेट में वही महिपाल सर आज महिने का 30 से 35 लाख रुपे कमाते हैं आज 16 लाख कडोर से ज़्यादा की अर्णी कर चुके हैं जब मैंने भी संस्ता को देखा तो वही एक परसेंट का विश्वास किया था इचल गया तो और दोस्तों एक परसेंट विश्वास का नतीजा है कि जो अमिद्वे आज से चार साल पहले कुछ भी नहीं था और चार साल के अंदर साड़े पांच कडोर से ज़्यादा की इंकम कर चुका है अरे आप क्या कर सकते हूँ 15,000 रुपे आप बचा सकते हैं कई लोग सोच रहे होंगे कि याँ 15,000 रुपे बचा लूँ अर्ली बात कि याज हाला कैसी चल रही है दोस्तों कि 15,000 बचा नी सकते या तो यहां दे दो आयरुवेद को या तो बाहर जाके डॉक्तर के दे दो देना तो पड़ेगा लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ आपने 15,000 रुपे बचा लिए FD कर दो क्या होगा दस साल बात पैसे आपके डबल हो जाएंगे आज 15,000 रुपे दस साल बात 30,000 हो जाएगा लेकिन आप बताएए आज से 10 साल बात जब 30,000 आपके पोकिट में आएगा क्या कर सकते हैं अरे दो महिना बच्चों का फीस दे पाओगे एक अच्छी जोड़ी के कपड़े ले प कर सकते लेकिन दोस्तों अगर वही 15,000 रुबे यहां एसलिप प्यस में लगा दिये तो दोस्तों आज आज आपके लाइफ में भी महिपाल सर के जैसा 30,000 पर मंद की इंकम आ सकती है सोचना आपको है डिसाइड आपको करना है यह काम हमें क्या करना चाहिए यह आपको सोचना पड़ेगा मुझे पता आपको से बहुत सारे लोग ऐसे हस रहे हैं क्योंकि जिस किसी ने भी आपको इन्वाइट कर रहा होगा कई लोगों को लग रहा होगा यार पता नहीं यहां पे कौन सी बात बैताने के लिए बैठा दिया दोस्तों हम आते हैं जैसी हेल्थ की बाती होती हमें बड़ा अच्छा लगता है हमें लगता है कि यार कोई बात नहीं बहुत अच्छी चीज सिखने को मिलता है लेकिन वो जैसे गोले गिरने शुरू अतने दो के नीचे चार चार के नीचे आठ हम उस इंसान को सक्क की दृष्टी से देखना सुरू कर देते हैं जिसने मुझे यहां पे इन्वाइट किया था हमें लगने लगता है कि यार इस इंसान ने तो 500,000 के चक्कर में मुझे फसा दिया आप खुद बताइए आपके किसी जानने वाले नहीं यहां पे आपको इन्वाइट किया होगा किया आप 500,000 रुपे के लालत के चक्कर में अपने जानने वाले लोग के साथ अपना रिस्ता कभी खराब करना चाहोगे क्या चाहोगे दोस्तों अगर आपकी यह सोच है तो गलत सोच है क्योंकि कोई भी अच्छा इंसान अपनी पहचान और अपनी कई सालों की इमेज 500,000 के चक्कर में कभी मटिया मेट नहीं कर सकता आप ऐसा मत सोचना कि जिसने आपको इन्वाइट किया है आपको यहाँ 1000 रुपे कमाने के लिए लाया है तो लाया क्यों क्योंकि दोस्तों उस इंसान ने आज से पहले आप से पहले हमारे प्रड़क को इस्तमाल किया है और रिजल्ट आई है और जब भी कोई इन्सान किसी अच्छे चीज को अपने लाइफ में पाता है उसकी चर्चा सबसे पहले अपने लोग के साथ करता है दोस्तों वो लालच में नहीं वो आपको अपना मानता है और आपकी लाइफ में सपनों को पूरा नहीं कर पा रही है हमारे पास इतने पैसे नहीं कि हम बड़ा बिजनेस कर दें इसलिए आज भी ना चाहते हुए किसी प्लेटफॉर्म ना होने की वज़ा से आज भी हम लोग गरीवी की जिंदगी जी रहे हैं चाहते हमारी भी है लेकिन आज भी हम उन चाहतों को पूरा करने के लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं पकड़ पा रहे हैं जहां से हमारी ये चाहते पूरी हो सकती है दोस्तों मौका है इसलिए प्यस विलनेस आज हो सकता है आपको कस्त लगे हो सकता है शुरुआत करने में आपको थोड़ा अजीव लेगे लेकिन बोलते हैं न कि दर्द को दर्द मारता है अगर कांटा है तो उस गरीबी की कांटा को लगाने के लिए एक दर्द फिर से सहना पड़ेगा एक बार फिर से पैसो का एरेजमेंट करना पड़ेगा साथ देना पड़ेगा आईरवेद का साथ देना पड़ेगा साथ देना पड़ेगा अपने अपलाइन का साथ देना पड़ेगा उन लोगों का जिसने संस्ता को आगे बढ़ाया दोस्तों मैं इस बात की गारेंटी देता हूँ कि किसी की लाइफ बदे न बदे आपकी लाइफ ये प्लेटफोर्म जिंदगी जरूर बदलने वाली है ये दावा है मेरा आप लोगों से आप खुद बताईए आप लोग इस काम को अच्छा मानते हैं या नो काम हमारा अच्छा है आप इंसान अच्छे हो तो अच्छे इंसान को अच्छे काम में साथ देना चाहिए हाँ या ना यस या नो आप लोग साथ देंगे तो दोस्तों एक जोर दार्तलिया होनी चाहिए स्वागत है अश्मरिवार के अंदर दोस्तों जिसको भी ये काम की शुरुवात करनी है हमारे कांटर पर फोर्म रखा हुआ है साथ में आपको 600 रुपे का किट मिलेगा आप फॉर्म भराके आप प्रोडेक्ट बाद में सेलेक्ट कर सकते हैं लेकिन अभी 600 का किट लेके जरूर दाना जिसमें एसली पेस रिलेटेटर सारी इंफॉर्मेशन सीडी के माद्यम से और फोल्डर के माद्यम से आपको दी जाएगी यहां पे सिनेटी का बहुत बड़ा रोल है आपने पुरा कॉंसेप देखा एक इंसान दो लोग को ही रिकमेंट कर सकता है यानि कि अगर आपने सबसे पहले अपनी आईडी लगाई उसके बाद कोई आता है तो साइद यहां जाने से पहले आपके साथ कई लोग आपके साथ आजाएंगे दोस्तों आप बताईए आप लोग के लिए काम करना चाहते हैं या लोगों को अपने साथ काम करवाना चाहते हैं करवाना चाहते हैं तो फटा पड़ इस प्रोगाम के बाद अपनी सिनेट पाया यह वजह है कि जो हमी दुबया चार से साल पहले कुछ भी नहीं था आज सेंस्ता के माध्यम से साड़े पांच कड़ोर से जाजा की अर्निंग कर चुका हूं और आज अकर महीने की इंकम की बात करूं तो आज 20-25 रुपे परमंद की इंकम लेता हूं दोस्तों आप लो प्राइब से माध्यव दच्तों राज प्राइब सुछ